और अपना दल के कोटे से केंद्रीय मंत्री बनी अनुप्रिया पटेल ने भी न्यूज नेशन से खास बातचीत की है। अनुप्रिया पटेल को वाणिज्य राज्य मंत्री बनाया गया है। मंत्री के रूप में अनुप्रिया पटेल की क्या प्राथमिकताएं हैं, आइए आपको दिखाते हैं।
आपने शपथ भी ले लिया, आज आपने चार्ज भी ले लिया, प्राथमिकताएं आपकी क्या होंगी?
प्राथमिकता हमेशा एक ही रही है। उत्तर प्रदेश की जनता ने बहुत भरोसे और विश्वास के साथ अपना कीमती वोट देकर चुनकर भेजा है। मोदी सरकार की योजनाओं का लाभ हमारे प्रदेश की जनता को और देश की जनता को कैसे मिले, यही मेरी प्राथमिकता हमेशा से रही है, आगे भी होगी।
उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव छः महीने के बाद आने वाला है। आपका मंत्री पद लेना और बनना कितना ज़्यादा फायदेमंद खासतौर पर पूर्वांचल के वोट बैंक पर होगा, पटेल वोट बैंक पर होगा?
देखिए, मेरा जो भी मेरी पार्टी के कार्यकर्ता हैं, वोटर हैं, उन्हें मेरे मंत्री पद से मेरे साथ होने या न होने का कोई लेना देना नहीं है। मेरे लोग हमेशा मेरे साथ हैं, मैं किसी पद पे रहूं अथवा ना रहूं, क्योंकि मैं लगातार उनके बीच में बनी रहती हूं, वो लगातार मुझसे जुड़े रहते हैं और पिछड़े दलित कमज़ोर तबकों के जो मुद्दे हैं उनको मैं सड़क से लेकर संसद तक उठाती रहती हूँ। मेरी पार्टी विधानसभा में है, विधान परिषद में है, वहाँ भी जो हमारे विधायक हैं पार्टी के, वो सामाजिक न्याय से जुड़े हुए हर विषय को मजबूती से उठाते हैं, जो कमज़ोर वंचित लोगों से जुड़ी हुई बातें हैं। इसलिए हमारा कार्यकर्ता, हमारा समर्थक, गांव में बैठा हुआ हमारा शुभचिंतक हमसे दिल से जुड़ा हुआ है। वो किसी पद पे हम हैं या नहीं, इससे फ़र्क नहीं पड़ता।
नहीं, हम आपके गांव में भी गए, आपके इलाके में भी हम गए थे, तो वहाँ पे लोगों का ये कहना था कि अनुप्रिया जी को मिल जाना चाहिए था, बहुत देरी हो रही है, क्या कहेंगे?
ये तो उनकी अच्छी भावना है, उनकी सद्भावना है, उनका प्रेम है, स्नेह है और आम जनमानस की मेरे लिए इतनी अच्छी भावना है, तो मैं समझती हूँ कि उनकी दुआएं मुझे यहाँ तक लाई हैं और मेरी जिम्मेदारी है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा उनकी सेवा कर सकूँ।
आपकी पार्टी की जो भागीदारी खासतौर पे अब सेंटर में हो गई है, अब उत्तर प्रदेश में किस तरीके से देखती हैं?
उत्तर प्रदेश की जनता के बीच में हमें काम करते रहना है, हम लगातार करते रहते हैं।
नहीं, मंत्रिमंडल का विस्तार वहाँ भी होने वाला है, तो वहाँ पे किस तरह?
अभी मुझे इस बारे में कोई जानकारी नहीं है कि मंत्रिमंडल का विस्तार होना है या नहीं होना है। वो जब माननीय मुख्यमंत्री जी बताएंगे तब मुझे जानकारी होगी, तो उससे पहले मैं टिप्पणी नहीं कर सकती।
नहीं, कुछ आप चाहती हैं क्योंकि यहाँ तो आपकी भागीदारी होगी तो वहाँ पे कुछ मिलना चाहिए।
नहीं, अभी तो जब विषय ही नहीं आया मेरे सामने तो मैं कैसे ओपिनियन रख सकती हूँ। तो जब विषय आएगा तो मुख्यमंत्री जी बताएंगे, तब बातचीत होगी पार्टी लाइन पे। मैं अपनी पार्टी की कमेटी में डिस्कस करके बात करूँगी।
एक आखिरी सवाल मैं आपसे पूछूंगा, आप किसको श्रेय देना चाहती हैं, क्योंकि आज आप मंत्री बन गई हैं, किसको श्रेय जाता है?
मेरी पार्टी के आम कार्यकर्ता को, गांव में बैठे हुए मेरे पार्टी के शुभचिंतक को, समर्थक को और सबसे ज़्यादा जो हमारे पथ प्रदर्शक हैं, मेरी पार्टी के संस्थापक यशाकाई डॉक्टर सोनेलाल पटेल जी, जिनका त्याग, जिनकी तपस्या इस पार्टी को यहाँ तक आज हम लाने में सफल हुए हैं, तो उसके पीछे जो नींव है वो उनके त्याग, तपस्या की है और उनके साथ जो हज़ारों करोड़ों लोग लगे रहे उन सब के संघर्षों की है।